कि रोज़ने तेतर वर्षों से रंपंच्छमी पर होने वाले गैर का अज़ें इस बार कोरिना वारेंस के भिक्छर गया बंदॉर में फूरी तरह से अब लॉक टाउन को देजिए लुकिया गया है करता है कि आप सभी अपने अपने घरों में रहेंगे तो प्राता आठ बजे से खुलेंगी और दो पहर एक बचे बंद जाएं मदर्प्रोदेश से जुड़ी एक खबर सामने आई है कि शिवराद सिंग चोहान ने अपना वहमत साबत कर दिया है सरकार का इन तस्वीरों को देखकर छे महीने पहले का वो डरावना मनजर याद आ जाता है जब कोरुना वाइरस ने इन दौर की सरजमी पर दस्तक दी हमारे हसते खेलते खाते पीते इन दौर को जेसे पूरी तरीके से रोग दिया हो जी इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जिस तरह से इंदौर जिले में जो लगातार कोरोना संक्रमन को लेकर समातिकून हालात बने हुए थे ऐसे में मध्यपदेश की शरिवरास तरकार ने जो है बड़ा फैसला और मनीश सिंग को इंदौर कलेक्टर बनाए गया है इसमें किसी को अगर पुलिस लाटी चार्ज करती है लट पड़ते हैं किसी गृफतारी होके अस्तारी जल लाते हैं तो लोग फिर बाद में हम तो ही बोलेगी यह दियर निर्देश में दूँगा यह कुरोना के कंट्रोल के संभण में ते सोचल डिस्टेंशिंग के ओडर है उनका पूर्ण तरह पालंग करना है लेकिन आज हम आपको यह सब क्यूं याद दिला रहे हैं इन सब तस्वीरों से रूबरू क्यूं करवा रहे हैं शायद अब आपको बचाने का आपको समझाने का यही एक तरीका बचा था वधिप्रतेश के आर्थिक राजधानी इन दौर देश में मरिजों के संख्या के मामले में 20 हजार के क्लब में शामिल हो गया है सुनदार रात को 440 से जादा नए केसिस की बुस्टी हुई शे महीने पहले 14 मार्च के दिन रंग पंचमी को निरस्थ हुई इंदौर की गैर वो पहला संकेत थी कि मानो अब कोरोना ने इंदौर में दस्तक दे दिये और इसी के साथ हम इंदौरियों का परिचय दो नए शब्दों से भी हुआ पहला 22 मार्च जनता कर्फ्यू और दूसरा 24 मार्च लोगडाउन आज प्रतेग देशवासी से एक और समर्थन माँग रहा ये हैं जनता कर्फ्यू इंदौर का कोरोना सफर सोशल मीडिया में जनता कर्फ्यू से पैदा हुई पॉपॉलरिटी से शुरू होकर टोटल लॉकडाउन तक चला नियमों को ताग पर रखते हुए बेचारे कुछ इंदौरी इंदौर में तफ्री करने तो निकले हाला कि वे घर लोटकर अपने पैर और कमरदर्द का कारण अपने घरवालों को बता नहीं सके अब नहीं के लोगडाउन में निकलने क्यसे लगते है कर दो नहीं करो बढ़िया बहुत बढ़िया नहीं कर दो नहीं कर दो नहीं कर दो इंदौर के इतियास में कोरोना एक ऐसा संकट बनके उबरा जिसमें इंदौर पुलिस जिला प्रशासन स्वयम सेवी संगठन यहां तक कि कई धर्म गुरुओं ने 24 गंटे जी जान लगाकर लोगों की मदद की और एक नहीं एक्जामपल सेट किया है हम लोगों ने आज कच्रागाडी के मद्धम से ओर्डर लेना शुरू करवाया है हम होंगे कामियाब जब से लॉक्डाउन लगा है हम बाइपास पर सेवा कर रहे हैं रहगीरों को जो महराश्ट से यूपी पश्चिम बंगाल बिहार जहां के भी रहगीर है पानी की बॉडल, ताजा खाना बना हुआ देना, बच्चों के लिए बिस्केट, तूद, छाच, आधी सामगरी दोस्तों के सल्योग से प्रती दिन हम बाट रहे हैं यापे हम होंगे कामियाब एक दिन और इस कुराना को हराने के लिए इसमें सोशल डिस्टेंसिंग, छोटा बच्चा हो, बुड़ा हो, जवान हो अपन भी बच्चे और दुसरों को बचाए लेकिन अगर हम सब चाहें, तो ये एपिडेमिक हमारे को छू भी निभाएगी और इंदोर वासियों, देश धर्म, राष्ट धर्म, प्रित्वी धर्म ये सब निभाना चाहिए इंदोर मिलकुल हरा भरर है उजालों ने हमेशा ही हराया है अंधेरों को, आओ एकत्र हों, परास्त करें करोना जनित विशादों को कहते हैं, पुरे विश्च का सबसे लंबा और बड़ा लॉकडाउन भारत में लगा और इंदोर वो शहर था जिसने देश का 21 दिनों का सबसे सक्थ लॉकडाउन जहला जहलना भी था क्योंकि शुरुवात में 300% की दर्व से इंदोर में पॉजिटिव केसिस मिल रहे थे एक रिपोर्ट के अनुसार, एक से 21 मार्च के बीच में ही तीन हजार से भी ज्यादा लोग विदेशों से एर ट्रैवल कर इंदोर में आए जिनकी शुरुवाती कॉंट्रैक्ट ट्रेसिंग करना निगम के लिए एक बड़ा चैलेंज बनी मार्च से जहां एक तरफ कोरोना परिशान कर रहा था महीं दूसरी तरफ स्टेट और इंदोर लीडर्शिप को लेकर कनफ्यूज थे पहले सीएम बदले फिर इंदोर के कलेक्टर महोद है लेकिन कोरोना ने अपना रास्ता नहीं बदला इंदोर की तंग बस्तियों से होते हुए पूरे इंदोर में अपनी पकड़ बनाने लग गया यह फरवरी और मार्च में फैला है पूरा यहां पर फरवरी में फैलना शुरू हो गया था और जो में तीन पॉकेट से हैं खजराना चंदन नगर और इंदोर इंदोर ना कोई बाहर जासकता था ना कोई अंदर आ सकता था 8000 से भी ज्यादा इंदोरी अपने घरों में कॉरंटाइन कर दिये गए थे संक्र में तो के घर के बाहर पोस्टर चस्पा कर दिये गए जिसके चलते जो पडोसी कभी शकर तो कभी दूत के बहाने घर की घंटी बजाय करते थे वो अचानक से एलियन बन गए शहर में संक्रमन की ये तो बस एक शुरुवात भर थी कॉरोना को तो अभी इंदोर में और कहर बर पाना था इंदोर में बने कॉरिंटाइन सेंटर से भाग जाना इंदोर में वो सब कुछ हो रहा था जिसकी कलपना की जा सकती थी लेकिन हद तब पार हो गई जब सामने आया एक ऐसा वाकिया जो इंसानियत और कलपना से भी परे था जिसमें इंदोर को फिर एक बार न्यूज चैनल्स की ब्रेकिंग न्यूज में कटगरे में लाकर खड़ा कर दिया जो उसके मुख्य आरूपी उसमें जो चार लोग थे जिनका इस घटना के शिम उपरोल था तो चार लोग को पुलिस जो पर नहीं छोड़ा जाएगा उनके गलाफ सब्सक्राइब करना हो उनसे इस तरह से इनना पेशाएं कि सारे मुल्क के लोगों के सामने शर्विंदी की सिर्करदन चुग गई समय लगा परप्रशासन, निगम, स्वास विभाग, पुलिस और मीडिया ने मिलकर इस समस्या को सुलजाया और जब लगा कि चीज़ें हम समानने होने लगी हैं तभी एक ख़वर आई कि अब इस कोरोना वाइरस ने इन दौर के कोरोना वारियर्स को भी अपनी चपेट में ले लिया है पुलिस परवार के लिए एक अप्रोनी इचाती का दिन है आज हमारे बहादूर्यम जांबाज ने रिचल देविन रुकमान कोरोना से लड़ते हुए इस जंग में सहीद हुए है कोरोना ने लोगों को सिखाया कि जीवन को नियूंतम में भी जिया जा सकता है तब तक रोज मर्रा की जरूरी चीज़ें जैसे दूट सबजी किराना एक बड़ा मसला बन चुकी थी जैसे जैसे लॉक्डाउन का समय बीटता जा रहा था लोगों का सबरकाबान भी तूटता जा रहा था जहां लोग जरूरी सामान लेने के लिए घर से बहार निकलने को मजबूर थे वहीं जिला प्रशासन परिशान था कोरोना ग्राफ को बढ़ता हुआ देखते हुए लेकिन कहते हैं न जहां चाहा होती है वहां रा अपने आप निकल आती है जिला प्रशासन और नगर निकम की टीम की प्लानिंग एवं टीमवर्क ने ऐसा कारिकर दिखाया जो आगे जाकर भारत में एक मिसाल बना वाट स्तर पर किराना वेंडर्स को साथ लाए और एक होम डिलेवरी सिस्टम डेवलब किया गया जिसके जिम्मदारी वाट प्रभारी को दी इससे लोगों को घर बैटे ही जरूरी किराना सामगरी और सैनिटाइस की हुई सबजियां अपने पास की ही किराना दुकान से मिलने लगी हॉस्पिटल्स में आईसोलेशन बेट्स की कमी पड़ी तो शहर के होटिल्स और मैरिज गार्डन्स को कौरेंटाइन सेंटर में तबदील किया गया ताकि अस्पतालों का बोज कम हो जिनके पास घर थे वो तो अपने घरों में लॉकडाउन थे लेकिन इन दौर में हजारों की संख्या में कई ऐसे लोग थे जिनके पास ना रहने को घर था ना दो वक्त का खाना इन दौर नगरनिगम ने ऐसे लोगों को चिन्नित कर शहर के भार बने रादस्वामी सत्संग में पहुँचाया और वहाँ पर दो वक्त का खाना भी दिया इंडॉर पुलिस की मदद से शहर के कोने-कोने में फुट्स पैकेट्स विजवाई गए एक आकडे के अनसार इंडॉर पुलिस द्वारा प्रती दिन शहर के अलग-अलग जगाओ पर एक लाग से भी ज़्यादा फुट्स पैकेट का वित्रन किया जाता था जिन मशीनों पर थी सफाई की जिम्मेदारी अववे कर रही थी इंडॉर को सेनेटाइज और जिन ड्रोन्स को हमने शादियों में फोटोग्राफ लेते देखा हुआ था अब वे मशीने हाइड्रोजन क्लोराइड का छिरकाव करते राजबाडा और रानीपुरा पर देखी जा सकती थी सिलसिला या नहीं थमा जो इंडॉर कोरुना की शुरुवात में गलत कारणों से चर्चा में था आज पुरा देश उसकी मिसाल दे रहा था इंडॉर से पुरे भारत में शुरू हुआ होम आईसोलेशन ट्रीटमेंट मेथड मील का पत्थर साबित हुआ इससे ना केवल अस्पतालों का बोज कम हुआ बलकि मरीजों में भी इलाज को लेकर भै कम हुआ और लोग आगे बढ़कर टेस्ट करवाने लगे इससे प्रशासन को भी स्तिती को समझने में सहुलियत हुई प्लाजमा डोनेशन ट्रीटमेंट से कोरोना पॉजिटी मरीजों का इलाज का पहला दौर इन दौर से ही शुरू हुआ फीवर क्लिनिक एक ऐसा कॉंसेट बनकर उभर कर आया जिसने लोगों के अंदर से कोरोना की जिज़ग को कम किया साथ ही साथ लक्षन दिखने पर सबसे पहले कहा जाना है और क्या करना है ऐसे सवालों पर भी फुल स्टॉप लगाया इन सब किस्सों को इन तस्वीरों को आपको वापस दिखाने का टीम इंदौर टॉक का केवल एक ही मकसद है कि कहीं ऐसा ना हो ये दौर फिर आ जाए इसलिए इन दौर अभी भी वक्त है हम समल सकते हैं सरकार निगम और प्रशाशन क्या कर रहे हैं ये समय अब ये सोचने का नहीं है ना इस पर डिबेट करने का उन्हें जो करना है वो तो करेंगे ही लेकिन अब ये वक्त है ये सोचने का कि हम क्या कर सकते हैं आज इन दौर की पॉपुलेशन प्रदेश में सबसे ज़ादा है। उपर से पडोसी जिलों के मरीजों का बोज अलग। प्रशासन कितना भी कर ले कमी तो रहनी ही है। अगर हम अभी भी यूँ ही 56 दुकारन पर तफ्री करने जाते रहेंगे, चौक चोराओं पर मस्ती करेंगे, पाताल पानी चोरल भी घूंगने जाएंगे और एनिवर्सरी मनाने फारमाउस पहुंच जाएंगे, तो आज जो कोरोना का ग्राफ 400 है वो कल बढ़कर 1000 भी होगा और परसु बढ़कर 2000 भी होगा तो इस साल आने वाले समय में घर से बाहर कर हो कोई भी काम उसे इच्छा से नहीं बल्कि जरूरत पढ़ने पर ही करें शायद इसी तरीके से हम अपने घर, अपने पडोस, अपने शहर या शायद अंत में अपने देश को भी बचा सकें जेहन